अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के रोशनी बुक का चैप्टर नंबर फोर, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो, ठीक है, क्योंकि इससे एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए इस चैप्टर को मैं पढ़ा रही हूँ। ठीक है, चैप्टर का नाम है Suraj ka ghoda और ये एक अफसाना है, कहानी है। ठीक है, और ये एक कन्नड़ कहानी है, कन्नड़ अफसाना है, यानी कि कन्नड़ जुबान में लिखी हुई ये अफसाना है, कहानी है। कन्नड़ कहाँ की जुबान है, कहाँ की भाषा है, तो कर्नाटक की भाषा है। जिस तरह हम लोग हिंदी भाषा बोलते हैं, इंग्लिश भाषा, उर्दू भाषा बोलते हैं, बिल्कुल उसी तरह कन्नड़ जो है ये एक तरीके का भाषा है जो कि कर्नाटक में बोली जाती है, कर्नाटक राज्य में। ठीक है, तो ये कन्नड़ में लिखा हुआ ये कहानी है और लिखे कौन है इस चैप्टर के राइटर, मुसन्निफ़ कौन है, तो u r anant murti. कौन है? U r anant murti. यही कन्नड़ जुबान में इस कहानी को लिखे हैं। और ये जो कन्नड़ जुबान में लिखी हुई कहानी Suraj ka ghoda है, इसको उर्दू में ट्रांसलेट कौन किया है, ट्रांसलेटर कौन है, haider jafri sayyed। ठीक है, इन्होंने ही उर्दू में इस कन्नड़ जुबान में लिखी हुई कहानी को उर्दू में तर्जमा किया है, ट्रांसलेट किया है। ठीक है, तो हैदर जाफरी का भी याद रखना है क्योंकि इनका ट्रांसलेट किया हुआ ही आप लोगों के बुक में दिया है Suraj ka ghoda. ठीक है, अब डायरेक्ट हम लोग चलते हैं सूरज के घोड़े चैप्टर की तरफ, मतलब इस कहानी को समझते हैं। देखिए, इस कहानी में जो मेन किरदार है, मेन कैरेक्टर, जो मेन रोल प्ले कर रहा है, समझिए इस चैप्टर का, इस कहानी का हीरो, हीरो कौन है, वेंकट कृष्णा जोइसा। ठीक है, और इसमें और भी बहुत सारे कैरेक्टर हैं, जैसे कि u r anant murti, ये खुद है, शकुंतला, सुब्बा, ये जो है ना, ये चार कैरेक्टर है इस कहानी में। और उसके बाद से इसमें देख रहे हैं u r anant murti भी है, यानी कि u r anant murti खुद अपनी ज़िंदगी को, कहानी को बयान किए हैं। जो इनकी ज़िंदगी में घटना कहानी बीत चुकी है उसी कहानी को इन्होंने लिख दिया है। ठीक है, जिसमें वो खुद बता रहे हैं अपने बारे में और अपने ये है वेंकट कृष्णा जोइसा के बारे में। तो देखिए, u r anant murti और वेंकट कृष्णा जोइसा ये एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं, यानी कि बचपन के दोस्त रहते हैं, बचपन में एक दूसरे के क्लासमेट, क्लास साथी रहते हैं, एक ही क्लास में पढ़ते हैं। और वेंकट कृष्णा जोइसा u r anant murti से पाँच छः साल बड़ा ही रहता है और पाँच छः साल बड़ा होने के बावजूद भी स्कूल में बार बार फेल करता है, जिसके वजह से ये दोनों एक ही स्कूल में, एक ही क्लास में पढ़ते रहते हैं, भले ये बड़ा क्यों न थे। ठीक है, और होता यूँ है कि ये लोग एक साथ क्लास साथी थे, लेकिन स्कूल को छोड़ने के बाद वेंकट कृष्णा अलग चले गए और u r anant murti की ज़िंदगी अलग हो गई, मतलब ये लोग अलग-अलग चले गए स्कूल छोड़ने के बाद।
और u r anant murti को आप देख ही लिए, वो एक अफसाना निगार बन गए, अफसाना लिखने वाले बन गए, कहानी लिखने वाले। और वेंकट कृष्णा जोइसा ये क्या बन गए? आप लोग सोच रहे होंगे कहा कि बहुत बड़े पोस्ट पर कोई मतलब कुछ बने होंगे ये, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। वेंकट कृष्णा जोइसा जो है ना, ये एक तेल मालिश करने वाला बन गए, यानी कि मसाज करते थे तेल को, ठीक है। गांव में छोटे बड़े काम किया करते थे, जड़ी बूटी की नॉलेज थी इनको, थोड़ा आत्माओं का भी ज्ञान था, आत्मा भूत प्रेत कैसे भगाया जाता है, ये सारी चीज़ें की नॉलेज थी वेंकट कृष्णा जोइसा को। यहाँ तक ये बहुत अच्छे अच्छे काम भी करते थे, ये थोड़ा मजाकिया भी थे, संजीदा भी थे, मतलब हर तरह के। इन्हीं के बारे में u r anant murti ना इस कहानी में लिखे हैं, और ये कहानी बहुत ही लंबा है, आप सोच भी नहीं सकते। आप लोग सोच रहे होंगे कि यही 2-3 पेज का होगा, ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो 15-20 पेज का होगा, लेकिन नहीं, ये पूरा 30 पेज का कहानी है। और इतना लंबा कहानी आप लोगों को बताते बताते 1 घंटा का वीडियो बन जाएगा, इसीलिए मैं आप लोगों का शॉर्ट क्लिप बनाकर और आप लोगों को पूरा कहानी ही समझा देती हूँ। यहाँ तक तो समझ में आ गया कि इतना, इतने कैरेक्टर हैं। वेंकट कृष्णा जोइसा की बीवी रहती है शकुंतला और वे-, वेंकट कृष्णा जोइसा की बेटा रहता है सुब्बा, ठीक है। शॉर्ट में समझिए, बहुत बेहतर तरीके से समझ में आएगा। अब देखिए, अ, वेंकट कृष्णा जोइसा और u r anant murti तो स्कूल में से निकले तो वेंकट कृष्णा जोइसा की ज़िंदगी अलग चली गई और u r anant murti अपना अलग रहने लगे, दोनों अलग हो गए, ठीक। तो 14 साल हो गए थे। आफ्टर 14 इयर्स ये जो u r anant murti है ये वेंकट कृष्णा के घर मतलब गांव गए इनसे मुलाकात करने के लिए, बहुत ज़्यादा दिन हो गया था। तो जब u r anant murti Venkat Krishna, Venkat Krishna Joisa के घर मतलब गांव गए इनसे मुलाकात करने के लिए, तो u r anant murti जी को बाज़ार में ही वेंकट कृष्णा मिल गए, मार्केट में ही मिल गए। तो वेंकट कृष्णा जोइसा u r anant murti को अपने साथ लेकर घर जा रहे थे, रास्ते में बातें भी कर रहे थे, क्योंकि बहुत 14 साल के बाद ये दोनों जिगरी दोस्त मिले थे तो बातें तो बहुत सारी होंगी, ठीक है। तो बातें करते करते रास्ते में जा रही थी, जब घर पहुँचे तो उनकी जो बीवी थी शकुंतला, वो उतने अच्छे तरीके से नहीं मिली, वो जिस तरह थी उसी तरह मिल गई। उसके बाद से, ए, मतलब उतना u r anant murti को उतना रिस्पेक्ट भी नहीं की शकुंतला, कोई दिक्कत नहीं है। वेंकट कृष्णा बहुत, अ, अपने दोस्त u r anant murti को बहुत रिस्पेक्ट करते थे और बहुत मानते थे उनको, मतलब हर एक एक बात बता रहे थे कि देखो इस पेड़ के पत्ती खाने से ये बीमारी ठीक होती है, वो देखो उस पेड़ पर आत-, ये आत्मा रहती है, वो आत्मा रहती है, यहाँ पर ये होता है, हर चीज़ बता रहे थे वेंकट कृष्णा जोइसा u r anant murti को, ठीक है। उसके बाद से जैसे तैसे हुआ, यहाँ तक कि वेंकट कृष्णा जोइसा जो है ना u r anant murti को रात को किसी के घर लेकर गए, किसी के घर नहीं मतलब एक घर था उसमें गए, दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर से आवाज़ आया कि आ जाओ भाई। तो वेंकट कृष्णा जोइसा u r anant murti को अंदर लेकर गए तो वहाँ पर एक बूढ़ा था, बूढ़ा आदमी था, वो तो वेंकट कृष्णा जोइसा बताए कि ये जो बूढ़ा आदमी है इसका कोई नहीं है, ना माँ बाप ना बेटा बेटी, को, कोई भी नहीं है, इनका ख्याल मैं ही रखता हूँ, ठीक है। वेंकट कृष्णा जोइसा मतलब बहुत ही सीधे साधे इंसान थे, ये लोगों का ख्याल रखते थे, तो इसीलिए u r anant murti को बताया कि ये जो बूढ़ा आदमी है इसका कोई नहीं है, इसका मैं ही ख्याल रखता हूँ। और उसके बाद से वहाँ पर बैठ कर चाय पिए लो। और फिर जब वेंकट कृष्णा जोइसा u r anant murti को अपने घर पर लेकर आए, रात को सो गए लो। जब सुबह हुई तो कोहराम चारों तरफ मचा, हल्ला मच गया कि ये जो सुब्बा है वेंकट कृष्णा जोइसा का बेटा, वो जितने भी घर में जेवर था, सोना चांदी सारा लेकर फरार हो गया है, भाग गया है। जितना भी जेवर इसकी माँ ने शकुंतला ने खरीदी है वो सारे जेवर को ये लेकर भाग गया है, ठीक है। अब बेचारे वेंकट कृष्णा जोइसा बहुत ही टेंशन में थे, उसकी बीवी भी शकुंतला जो है वो भी टेंशन में थी। सारे जेवर लेकर उस जेवर को जिसको शकुंतला ने एक पाई पाई कर कर मतलब खरीदा था उस जेवर को, उसको लेकर उसका बेटा भाग गया, तो टेंशन तो होगी ही। उसके बाद से वेंकट कृष्णा जोइसा बहुत टेंशन में आ गए और बाहर जाकर एक क्या बोला जाता है, घर, घर के किनारे खड़े हो गए। एक तरह झोपड़ी था, ठीक है, झोपड़ी के साइड में खड़े हो गए, ठीक है, और वहाँ पर चुपचाप खड़े थे। तो u r anant murti पीछे से गए वेंकट कृष्णा को ढूंढते ढूंढते कि कहाँ गया वेंकट कृष्णा। तो u r anant murti देखे कि ये एक झोपड़ी के पास खड़ा है, तो u r anant murti को लगा कि ये मतलब कुछ देख रहा होगा, ठीक है। लेकिन जब वो u r anant murti जाकर देखें तो वेंकट कृष्णा कुछ नहीं कर रहे थे, वो एक सूरज के घोड़े को देख रहे थे। Suraj ka ghoda जो है ना, अब समझिए क्या है, Suraj ka ghoda एक कीड़ा है, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर को देखे है ना, वही टिड्डा, झिंगुर, सुग्गा आप लोग बोलते हैं भोजपुरी में, ठीक है, उसी को बोला जाता है Suraj ka ghoda, ठीक है। झिंगुर है, टिड्डा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्रास हॉपर, ठीक है। तो उसी को वेंकट कृष्णा जोइसा देख रहे थे सूरज के घोड़े को और सोच रहे थे, उसी को लगातार देखते ही जा रहे थे, ठीक है। तो u r anant murti देखे कि अरे ये तो सूरज के घोड़े को देख रहा है। Suraj ka ghoda क्या है, एक कीड़ा है, टिड्डा है, जिसको बोला जाता है झिंगुर सुग्गा, ठीक है। और यहीं पर आप लोगों का ये कहानी है, अफसाना कंप्लीट होता है इसी के साथ, और कुछ नहीं है। देखिए जो जो मेन मेन इम्पोर्टेंट है वो मैं आप लोगों को पढ़ा दी, 30 पेज का कहानी इस शॉर्ट में आप लोगों को बता दी, बस और कुछ नहीं है। और जितना भी फीचर्स जो लंबा 30 पेज का बनाया है ना, वो वेंकट कृष्णा जोइसा के बारे में बताया, मतलब उसकी खूबियों को दिखाए हैं अनंत मूर्ति। तो हम लोग हम लोग तो ऐसे ही समझ गए ना, वेंकट कृष्णा बहुत ही सीधे साधे, बहुत ही नॉलेज से भरा हुआ इंसान है, वो जड़ी बूटी का भी ध्यान रखता है, ख्याल रखता है, जड़ी बूटी के बारे में जानता है, ज्योतिषी भी जानता है, पेड़ पौधे के बारे में भी जानकारी रखता है कि कौन से पेड़ की पत्ती खाने से ये बीमारी दूर हो जाती है, आत्माओं भूत प्रेत के बारे में इसके पास नॉलेज है। तो यही चीज़ इनकी खूबियों का 30 पेज में u r anantmurti क्या की है, चर्चा की है। तो उतना लंबा चौड़ा समझने की क्या ज़रूरत है, हम लोग शॉर्टकट में ही समझ गए, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। अब इसके क्वेश्चन आंसर को ज़रा देख लेते हैं। देखिए मैं आप लोगों का रोशनी का बुक ले ली और निकाल लेती हूँ इसका क्वेश्चन आंसर। ठीक है, हाँ, तो स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसिर सवालात से, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, Suraj ka ghoda किस जुबान का अफसाना है, इसके मुतरजिम कौन है। Suraj ka ghoda जो है ये कुछ किस जुबान का अफसाना है, तो Kannad जुबान का अफसाना है जो कि कर्नाटक राज्य में बोली जाती है। और इसके मुतरजिम यानी कि तर्जमा ट्रांसलेट करने वाले कौन हैं, तो haider jafri sayyed, ठीक है। दूसरा सवाल है, 5 जुमले में अफसाना की तारीफ़ लिखिए। अफसाना किसे कहते हैं आप लोगों को बताना है। तो मैं इसके पहले वाले वीडियो में भी बताई हूँ, दरख्शा का बुक पढ़ा रही थी उसमें भी बताई थी, बहुत बार बता चुकी हूँ, आप लोगों को मालूम होगा। तो अफसाना किसे कहते हैं, 5 सेंटेंस में लिख दीजिएगा। तीसरा सवाल, फिर वही सवाल पूछ दिया है, 5 जुमले में अफसाना की तारीफ़ कीजिए, 2 बार मिस प्रिंट हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। चौथे सवाल पर आइए, इस अफसाने का मौजू क्या है, 5 जुमले में लिखिए। ये अफसाना टॉपिक क्या है, किस पर ये लिखा गया है कहानी, ये आप लोगों को बताना है 5 सेंटेंस में, ठीक है। 5 नंबर सवाल है, अफसाना Suraj ka ghoda के मरकज़ी किरदार पर 5 जुमले लिखिए। अफसाना Suraj ka ghoda जो है इसका मरकज़ी यानी कि मेन किरदार जो है ना वेंकट कृष्णा जोइसा, इनके बारे में आप लोगों को लिखना है 5 सेंटेंस में, ठीक है। ये किस तरह के इंसान थे। अब बात आती है तफसीली सवालात की, इसमें तफसील से लिखना होता है आप लोगों को, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। तो सबसे पहला सवाल है, अफसाना Suraj ka ghoda का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। अफसाना Suraj ka ghoda है, इसका आप लोगों का मरकज़ी ख्याल क्या ख्याल आता है, इसका थीम बताना है आप लोगों को। शॉर्टकट में इस कहानी का खुलासा कीजिएगा, ठीक है, थोड़ा लंबा चौड़ा लिखिएगा। दूसरा सवाल है, दर्ज ज़ैल साबका और लाहका से नए अल्फाज बनाइए। देखिए ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है, साबका और लाहका, और मैं ऑलरेडी साबका और लाहका पढ़ा चुकी हूँ उर्दू ग्रामर में। तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से वो सेव है, उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से वहाँ पर जाकर आप लोग देखेंगे तो साबका और लाहका मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। तो सबसे पहले उसको समझ लीजिएगा, फिर ये आप लोगों को बनाना आसान हो जाएगा, ठीक है। तीसरा सवाल है और लास्ट सवाल है, दर्ज ज़ैल मुहावरों के मानी लिखिए और उन्हें जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। दांत खट्टे करना, हथेली पर सरसों जमाना, आँख दिखाना, आसमान से तारे तोड़ना, 9 2 11 होना, इसका मतलब क्या है। ये बहुत सिंपल सिंपल होता है, उर्दू ग्रामर का है, मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का ये जो चैप्टर है क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर जो कि मैं देखूंगी कौन इंपॉर्टेंट है और उसको मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगी, ठीक है। तो इस चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।